नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का civil academy के इस यूट्यूब चैनल पर। आज है दिनांक 31 मई 2022। आज हम देखेंगे क्या है आज के मुख्य समाचार। तो चलिए शुरू करते हैं। The Hindu के पहले पेज पर ही पहला आर्टिकल है women top civil services examination. कल यानी दिनांक 30 मई को UPSC ने civil services exam 2021 का रिजल्ट आउट किया। तो आइए देखते हैं क्या है खास इस बारे में और क्या है खास इस बार के रिजल्ट में। एक्चुअली इस बार के रिजल्ट ने एक इतिहास ही रच दिया है, क्योंकि टॉप थ्री रैंकर्स तीनों ही लड़कियां हैं। All India rank one shruti Sharma, rank two ankita Agarwal और rank three gamini singla. Even top twenty five candidates में दस लड़कियां हैं, जो कि इंडिया में वुमेन एम्पावरमेंट के लिए काफ़ी अच्छा डेटा है। टोटल छः सौ पचासी कैंडिडेट्स को रिकमेंड किया गया है, जिसमें वन सेवेंटी सेवन फीमेल्स हैं। आईएएस का एक सौ अस्सी सीट्स हैं टोटल, आईपीएस में दो सौ सीट्स हैं और आई एफ एस के लिए थर्टी सेवन रिकमेंडेड हैं। लिस्ट आप देख सकते हैं, आपके सामने स्क्रीन पर ये लिस्ट अवेलेबल है। इसमें से एक मोटिवेशन के रूप में लीजिए और आने वाले एग्जाम्स के लिए कमर कस लीजिए। खासकर फीमेल कैंडिडेट्स को काफ़ी इंस्पायर करने वाली न्यूज़ है ये। इवन हम यह भी देख रहे हैं कि दो हज़ार अठारह में hindi medium के टॉपर ravi kumar sihag, जिन्होंने तीन सौ सैंतीस रैंक प्राप्त किया था, वो इस बार के परीक्षा में अठानवे रैंक पर हैं। ये न्यूज़ hindi medium के छात्रों के लिए काफ़ी प्रेरणादायी है। अब आपको करना यह है कि जो स्टूडेंट्स नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं वो और ज़्यादा सीरियस हो जाएं और टॉपर्स के वीडियोस देखें, उनकी जो बातें आपसे मेल खाती हों उसे अपने पर लागू कर लें। पूरा कॉपी मत कीजिएगा क्योंकि वो काम नहीं आएगा एक्चुअली बाद में। वीडियोस देखिए, आर्टिकल्स पढ़िए, जो आपको आपके अनुसार सही लगे वही कीजिए। और जो स्टूडेंट्स इस बार अपीयर हो रहे हैं पाँच जून को, उनके लिए ऑल द बेस्ट। अब आते हैं दूसरे न्यूज़ पर। पेज सिक्स पर जी एस थ्री का ये टॉपिक है जो कि इंटरनल सिक्योरिटी पर है। इस पर एक आर्टिकल है एम के नारायणन का, जो कि आई बी के पूर्व डायरेक्टर भी रह चुके हैं। इंडिया में क्योंकि डाइवर्सिटी इतना ज़्यादा है कि यहाँ पर इंटरनल डिस्टर्बेंस के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। थोड़ा सा इंस्टिगेट करने पर भी किसी भी समाज को उग्रवाद पर धकेला जा सकता है, ये बहुत सी नॉर्मल सी बात है। एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हैं जे एन के का पार्ट हो गया, नॉर्थ ईस्ट में आप देख लीजिए, इवन बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ में जो माओवादी गतिविधियां हैं उस पर आप देख सकते हैं। नीचे आप जाएंगे तो तमिलनाडु में लिट्टे का जो फिर से सक्रिय होने का जो कयास है वो इंटेलिजेंस लगा रहा है, उसने कुछ रिपोर्ट भी सबमिट किए हैं। उधर पंजाब में जो पूरा ग्रुप शांत था वो फिर इंस्टिगेट होना शुरू हो गया है। तो डाइवर्सिटीज़ हैं इंडिया में, तो ये कॉन्स भी हमें झेलने पड़ेंगे। ऑथर यही कहना चाह रहे हैं कि जो सिक्योरिटी फोर्सेज जो हैं वो शॉर्ट टर्म यानी मतलब त्वरित कार्यवाही के लिए तो ठीक हैं, बट लॉन्ग टर्म के लिए आपको डायलॉग, पॉलिसी मेकिंग पर ही ध्यान देना पड़ेगा। अब जैसे जे एंड के में तो नाइनटीन फोर्टी सेवन के बाद से फोर्सेस का यूज़ हम कर ही रहे हैं, बट फिर भी चीज़ें पूरी तरह से सुधरी नहीं हैं। जब तक फोर्सेस हावी रहती हैं तब तक चीज़ें नॉर्मल रहती हैं। थोड़ी चूक हुई और फिर उग्रवादी भड़क जाते हैं। इसका समाधान पॉलिसीज़ के थ्रू ही खोजना होगा हमें।
अब जैसे टेम्प्रेरी सॉल्यूशन के लिए या फिर इमीडिएट थ्रेट जो है उसके लिए फोर्सेस ज़रूरी हैं, वो सही भी हैं, but for long run we need use of state crafts, मतलब पब्लिक पार्टिसिपेशन, एनजीओज के थ्रू, मतलब अवेयरनेस, ये सब ज़रूरी है। जैसे हमने, जैसे ऑथर ने भी कुछ एग्जांपल दिया था स्प्रिंग का, कि जैसे जब हम स्प्रिंग को बहुत देर तक दबा कर रखते हैं तो वो अपने एक्चुअल पोजीशन में रहता है, बट जैसे ही फिर एक्सटर्नल इफेक्ट के कारण कुछ स्लिप हुआ तो फिर से वो उसका साइज़ बढ़ जाता है। तो वैसे ही आपको देखना होगा, इंक्लूसिव पार्टिसिपेशन ज़रूरी है। सॉल्यूशन ये हो सकता है कि जैसे यूथ को डाइवर्ट किया जाए डिफरेंट जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के लिए। वो कहते हैं ना, खाली दिमाग शैतान की खोपड़ी होती है, तो जब वर्क कल्चर में इन्वॉल्व होंगे तो खुद ब खुद रेडिकलाइज नहीं होंगे। तो ये एक अच्छा आर्टिकल था जी एस थ्री के हिसाब से। अब आते हैं थर्ड न्यूज़ पर। ED arrest Delhi health minister Satyendar Jain. अब ईडी ने इनको अरेस्ट किया है, चार्जेस हैं मनी लॉन्ड्रिंग के, और मनी लॉन्ड्रिंग को अगर हम सिंपल भाषा में कहें तो वो इलीगल तरीके से कमाया गया बहुत सारा पैसा, ड्रग्स, ट्रैफिकिंग और न जाने क्या-क्या तरीकों से अर्जित किए हुए अथाह पूंजी को किसी तरह वाइट मनी में कन्वर्ट करना। इसके रोकथाम के लिए इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट है। पॉलिटिकल स्टेटमेंट से जितना दूर रहिए अच्छा है। इस आर्टिकल में हमें पॉलिटिकल स्टेटमेंट को नहीं देखना है, जो काम की चीज़ है उस पर फोकस करेंगे। पैसा तो किसी ने जमा कर लिया दो नंबर के धंधे से, अब उनको जो वाइट मनी में कन्वर्ट करेंगे फिक्स, फिक्शनल लोन्स के through, black salaries, even real estate के मीडियम के थ्रू, और भी कई तरीके होते हैं। ईडी इसको टैकल करता है कि कैसे इस पर मतलब कौन सी कार्रवाई कर सकते हैं। अब ईडी है क्या? स्पेशलाइज्ड फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर में। 1956 में डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक्स अफेयर ने इसे एज अ इन्फोर्समेंट यूनिट बनाया गया था। 1957 में इसका एक साल बाद ही नाम चेंज करके इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट कर दिया गया। ईडी दो कानूनों को लागू करवाता है। पहला है फेमा यानी फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 और दूसरा है पीएमएलए यानी prevention of money laundering act 2002। 2002 में आया और फिर उसे 2012 में उसे अमेंड किया गया। एक्चुअली 2002 वाले में प्रावधान ये था कि जिसने मनी लॉन्ड्रिंग किया है उस पर 5 लाख रुपए का जुर्माना होगा। फिर 2012 में इसे अमेंड किया गया, उसमें हुआ कि जिसने किया है और जिसके थ्रू ये पॉसिबल हो पाया है उन दोनों को सज़ा होगी और 4 से 7 साल की सज़ा इसका प्रावधान है इसमें। और इवन जो जुर्माना था उस पर अपर लिमिट हटा दिया गया था। पहले ऐसा था कि जो पाँच लाख, जो 5 लाख तक का जुर्माना था उसको हटा के उसका जो मैक्सिमम जुर्माना हो सकता है केस टू केस वो डिपेंड करेगा, अब वो कर दिया गया है। इवन पहले ये लिमिट था कि जो 30 लाख से ऊपर की जो कोई भी मनी लॉन्ड्रिंग के केस होंगे वही as a main money laundering में कंसिडर किया जाएगा। बट अब है कि आप 20,000 तक, तक के केस को भी आप मनी लॉन्ड्रिंग में बुक किया जा सकता है। ईडी डिपेंड करता है वो किस केस में रहे, तो ये ईडी पर डिपेंड करता है वो किस केस को और कैसे उसको बुक करती है। अब आ जाते हैं हम फोर्थ न्यूज़ पर। Modi releases PM CARES benefit for Covid orphans. A total of 4439 children identified, no poor person will be left out.
एक्चुअली हुआ क्या था कि वो बच्चे जिन्होंने कोविड के दौरान मार्च 11 2020 से लेकर 28 फरवरी 2022 के बीच में अपने माता पिता को खोया है, उन्हें ये सुविधा प्रदान की जाएंगी। क्या है ये? तो स्कूल गोइंग चिल्ड्रन को मुफ्त शिक्षा, पुस्तक और पोशाक दिए जाएंगे नज़दीकी सरकारी विद्यालयों में। और जो प्राइवेट स्कूल में पढ़ रहे छात्र हैं उनके लिए फ़ी रिइंबर्समेंट की सुविधा है। स्टूडेंट्स कैन टेक लोन्स, मतलब उनको लोन मिल सकता है प्रोफेशनल कोर्सेज के लिए, फिर हायर एजुकेशन के लिए। इवन मंथली स्टिपेंड दिए जाएंगी 18 से 23 साल की उम्र तक, और फिर 23 साल की उम्र में लमसम 10 लाख रुपए उन्हें दिए जाएंगे। इसके लिए कुल चार हज़ार चार सौ उनचालीस छात्रों को चिन्हित कर लिया गया है। अब पीएम केयर्स है क्या? पीएम केयर्स है Prime Minister Citizen Assistance and Relief in Emergency Situation Fund. 28 मार्च 2020 को बनाया गया था ये, कोविड महामारी को देखते हुए, और भविष्य में भी ऐसी कभी कोई आपदा आ जाती है तो उसके लिए। प्राइम मिनिस्टर ही इसके चेयरमैन होते हैं, ट्रस्टीज़ में Defence मिनिस्टर और होम मिनिस्टर और फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं। अब हम आते हैं लास्ट न्यूज़ पर। Ten Pacific Islands nation reject China security pact. Actually अभी क्वाड के मीटिंग और आईपीईएफ को लॉन्च होने से चाइना अपने आप को असहज महसूस कर रहा है, इसलिए वो भी अपना यूनियन बनाने की कोशिश में लगा है। पैसिफिक ओशन के 10 आइलैंड के साथ एक सिक्योरिटी पैक्ट को साइन करने के प्रयास में था, बट उन 10 आइलैंड ने साफ मना कर दिया। फिजी में चाइना के फॉरेन मिनिस्टर वांग ली और बाकी आइलैंड के लीडर्स भी मौजूद थे। China was offering financial aid, free trade agreement and access to China's vast market. लेकिन फिजी, फिजियन जो पीएम है उनका कहना है कि as always we put consensus first, तो सबकी सहमति से हम आपके इस प्रस्ताव को अस्वीकार करते हैं। इंडिया में ये न्यूज़ बहुत वायरल नहीं हुआ है, बट वर्ल्ड में इसे काफ़ी तरजीह मिली है, ट्विटर पर भी काफ़ी चर्चित रहा। तो बात इसी के साथ बस आपसे विदा लेता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलेंगे कल फिर से The Hindu के कुछ प्रमुख आर्टिकल्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।